Hey guys, welcome back to Lightbox Movies आज इस बीडियों में हम बात करेंगे Top 10 Best Hollywood Watch-Alone Movies के बारे में जिसमें आपको भर-भर के Romance, Fantasy and Drama देखने को मिलेगा और सबसे कमाल की बात यह है कि सारी Movies आप Free में YouTube पर Unofficially देख सकते हो जिसका Link पायो में दिया गया है और यह इन्हें हमारे Telegram चैनल से भी Download कर सकते हो इस वीडियो को एन तक जरूर enjoy कीजिए चले शुरू करते है Top 10 Movies का यह Countdown नमर 10 की मूव है London Fields जो की आई थी साल 2018 में एक लड़की जिसके अंदर mental powers है जिससे की वो future देख सकती है और जब वो खुद को murder होती हुए देखती है तो वो तीन लड़कों के साथ affair शुरू कर देती है और आगे क्या होता है इस सब कुछ आप इस मूवी में दीखिए मूवी में adult scenes की कोई कमी नहीं देखने को मिलेगे मूवी को rating मिले 4 out of 10 MDB पर नमबर 9 की मूवी है नौक नौक जो की आईते साल 2015 में इस मूवी में एक devoted father और husband दो women की help करता है उन्हें भारिश के चलते घर में बना देता है और कहानी मट्यूस तब आता है जब दोनों women उसे should use करने लगती है और आगे क्या होते है सब कुछ आप इस मूवी में देखिए मूवी का screen पे plus adult scenes आपको बांध ही रखेगी मूवी का rating मिले 4.9 out of 10 नमबर 8 की मूवी है Sleeping Beauty जो की आईते साल 2018 में एक young girl कुछ पैसों के लिए service join करती है जहाँ उसे drugs दिया जाता है drug सी वज़े से वो अपने client के साथ naked सोने पे मजबूर होती है जो इस movie को interesting बनाता है वो है इसके bolts and erotic scenes movie का rating मिले है 5.3 out of 10 हमारे next movie है Deep Water जो की आईती साल देखर 20 में एक आदमे अपनी बीवी से बहुत प्यार करता है लेकिन बीवी अपने पती को cheat करती है और किसी और की साथ intimate होती है लेकिन ये आदमी अपनी बीवी को कुछ पता नहीं चलने देता लेकिन इसकी बीवी जिसके साथ सोही होती है ये उसकी ऐसी की तैसी कर देता है full romance और ड्रामा से भरपूर ये मुवी आप जरूर देखिए मुवी को रेटिंग मेले 5.5 आड़ अफ 10 हमारी नेक्स्ट मुवी है देट स्मॉब वाई जो की ऐती साल 2012 में एक फादर जिसका दिल टीनेजर जैसा होता है और वो अपने बेटे की सिंगल पैरंट होता है बेटे की 18 बर्डे पर वो सारी हदे भूल कर फुल इंजॉय करता है जिसके कारण बाप बेटे में थोड़ी दरार आ जाती है आगे क्या होता है सब कुछ आप इस मुवी में देखिए मुवी के अंदर अडल्ट सीन्स जरूर इंजॉय कीजिए मुवी के रिटिंग में 5.5 out of 10 नमबर 5 की मुवी है जस्ट फ्रेंड्स जो कि अधि साल 2005 में एक भारी भरकम सा इंसान वेट ट्रांसफोर्मेशन करता है जिससे की वो लाइफ में सक्सेस्फुल हो जाता है और तब उसकी लाइफ में आती है एक होट लड़की जिसने इस लड़के को पास्ट में रिजेक्ट किया था हुमर और कुमेडी का मिक्स्चर देखने को मिलेगा अस मुवी के अंदर रोमेंटिक सीन्स की भी कोई कमी देखने को नहीं मिलने वाले मुवी को रिटिंग मेले 6.2 out of 10 एम डिवी पर नमबर चार की मुवी है बैड मॉम्स जो कि आई थे सालधर 16 में त्री मुदर्स अपने काम से परिशान होती है तीनों ही टाइम एंड ओवर वर्क करती है वो डिसाइड करती हैं कि भाड में जाए काम और सुनो सिर्फ अपने दिल की जिसमें शामिल होते हैं मस्ति, स्ट्रिपिंग और सेक्शुल अफियर्स मुवी को रिडिंग में लें 6.2 आट ओफ 10 एंड विपर अगर यह वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को जुरूर लाइक कर दें चैनल पे नए आए तो सब्सक्राइब जुरूर कर देना नमबर थ्री की मुवी है डॉन जॉन जो कि आए ते साल दोर 13 में एक पॉन एडिक्टिप लड़का जो कि पॉन की फैंटेसी में रहता है इतना जादा कि उसे अपनी रियल लाइफ का सेक्स भी बोरिंग लगता है हलकी कोमेडिय और रोमेंस की बीच कहानी पॉन वल्ड की डार्क रियालिटी को दिखाती है मुवी को रिडिंग मिले 6.5 आट अट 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 विपर नमबर टू की मुवी है गुड बॉइस जो के एतिस साल दर 19 में बारा साल का लड़का अपने दोस्तों को अपनी फश्ट किसकी पार्टी देता है अपने पापा के ड्रोन से टीनेज लड़क्यों को स्पाय करता है लेकिन जल्द ड्रोन उससे लॉस्ट हो जाता है और बढ़ जाती है problem मूवी में कई-कई जगा होट सेक्सी सीन्स भी है, मूवी को रिडिंग मिले 6.7 आउट ओफ 10 एम डिवी पर नमबर वन की मूवी है क्रैंक, जो के 30 साल गौर छे में एक टैलेंट हिट में से उसका टार्गट मिस हो जाता है मूवी को रिडिंग मिले 6.9 आउट ओफ 10 एम डिवी पर सो गाइस, I hope यह सभी मूवी आपको पहती पसंद आएगी, और भी बहतरी सजेशन के लिए वीडियो को जादे जादे लाइक करें मैं मिलूँगा नेक्स टूड़े में तब तक के लिए लव यू ठेक केर बाबाई